Principles of Animal Ecology, lecture 139. Pollution का मेन टॉपिक है जिसे हम डिस्कस कर रहे हैं। और अब जो हमारे पास थर्ड मेजर टाइप की पोल्यूशन है वो है लैंड पोल्यूशन। लैंड पोल्यूशन का मतलब ये है कि डिटेरियोरेशन ऑफ अर्थ्स सरफेस या लैंड सरफेस एट यानी mean surface and below the ground level, यानी कि वो जो सॉइल है हमारी जो हमें नज़र आ रही है ज़मीन, वो डिटेरियोरेट हो जाए, वो ख़राब हो जाए। वो जो है वो ख़राब होने का मतलब है वो उसकी जो केमिकल या बायोलॉजिकल प्रॉपर्टीज़ हैं वो चेंज हो जाएं, तो नीचे जो है वो एक या दो फुट तक जो है वो जो ख़राबी है वो रहे। तो ये जो है डिटेरियोरेशन है और इसको जो है वो हम लैंड पोल्यूशन से जो है वो डिस्क्राइब करते हैं। Land pollutants are usually called MSW, means municipal solid waste. Municipal solid waste क्या चीज़ है? ये जितना गार्बेज है, गंद है घरों का, जिसमें आप जो है वो कहीं शीशा टूट गया है, कहीं प्लेट टूट गई है, कोई जो है वो खाना गंदा है बच गया है, कोई जो है वो स्लाइस हैं, कोई इस तरह के गंदे फ्रूट्स हैं, आपके कपड़े हैं, जितना भी गार्बेज है, आपने गोश्त घर में धोया है, कहीं पे आपके स्लाटर हाउस हैं, वहाँ पे आपकी गाय भैंस जो है कट गई है, धुल गई है, जितनी भी इस किस्म की चीज़ें हैं वो जो है वो सारी की सारी गार्बेज में आती है। घर में कितनी चीज़ें होती हैं वो ट्रैश होती हैं, ठीक है। आपने गत्ता कहीं से निकाला है, कहीं से कुछ निकाला है, कहीं पे आपके जो है वो प्लास्टिक बॉटल्स हैं आपके पास, कहीं पे आपके पास जो है वो मटीरियल है टूटा फूटा, कोई आयरन का, कोई जंक लगा हुआ आयरन है, कहीं पे आपके पास जो है वो ऐसे पुराने केमिकल्स पड़े हुए थे, आपने शायद जो है वो जो टर्माइट्स हैं या किसी और जो है वो इंसेक्टिसाइड के तौर पे रखे हुए थे, ऐसे तमाम वो जो है वो उनकी ड्यू डेट गुजर गई है, वो एक्सपायरी है हो गए हैं, वो किसी और चीज़ में तब्दील हो गए। तो ऐसी तमाम चीज़ें जो हैं वो जो आप घर से बाहर उठा के फेंकते हैं, अपनी जगहों से बाहर उठा के फेंकते हैं, सिर्फ घर ही नहीं है इसमें, इसमें आपकी तमाम जो एरिया है जिसमें स्टोर भी हो सकते हैं, जिसमें जो है वो कोई शॉप भी हो सकती है, कोई बड़ा मॉल भी हो सकता है, कोई फैक्ट्री भी हो सकती है, चाहे घर जो है वो गांव के अंदर हो, चाहे आपके शहर में हो, ये तमाम की तमाम ऐसी चीज़ें हैं जो घरों से बाहर आती हैं। ट्रैश है, गार्बेज है, ये जो चीज़ है ये म्यूनसिपल सॉलिड वेस्ट कहलाती है। और जो है जब शहरों की बात हम करें तो अब किसी हद तक शहरों में मुख्तलिफ जो है वो ट्रैश जो है वो केन्स लगा दिए गए हैं, बड़े बड़े जो है वो इस तरह के प्लास्टिक के या जो है वो जो है कंटेनर्स लगा दिए जाते हैं ताकि उसके अंदर जो है वो हम वो ट्रैश फेंकें। सम टाइम जो है वो जो कंटेनर्स होते हैं वो डिफरेंट कलर्स के होते हैं, उनके ऊपर जो है बड़ी वाज़ेह हदायत लिखी होती हैं कि इस कंटेनर में आप प्लास्टिक की चीज़ें भेजें फेंकें, इस कंटेनर के अंदर जो है वो आप रबर के जूते और इस तरह की चीज़ें जो है वो फेंकें, इस कंटेनर के अंदर जो है वो आप जो फूड आइटम्स हैं जो डिस्ट्रॉय हो गए, एक्सपायर हो गए हैं, वो फेंकें, इस जो है वो कंटेनर के अंदर आप जो है वो ग्लास मटेरियल या जो है कोई इस तरह की चीज़ें जो है वो फेंकें ताकि उनको कलेक्ट करना जो है वो आसान हो। सम टाइम जो है वो इस तरह से जो है वो कंटेनर्स के अंदर स्पेसिफिक जो है वो तरह के जो बाहर डेवलप कंट्रीज़ हैं उनमें कंटेनर्स के साथ साथ जो है वो आपको कम्युनिटी सेंटर्स वगैरह में से जो है वो मुख्तलिफ़ कलर्स के जो है वो बड़े बड़े से प्लास्टिक बैग्स मिलते हैं कि इनके अंदर आप सारा वो ट्रैश डालें और स्पेसिफिक कंटेनर के अंदर जो है वो रख दें ताकि उसको जो है वो कैरी करना और उसके बाद उसको ईज़िली रिसाइकिल करना जो है वो आसान हो जाए। ये जो लैंड पोल्यूशन है इसको जो है वो हम जो है सॉइल पोल्यूशन भी कहते हैं, क्योंकि ये सॉइल की डिग्रेडेशन है, ये सॉइल की जो क्वालिटी है उसको डैमेज उसने कर दिया, उसको लोअर कर दिया, क्योंकि बहुत सारा अनवांटेड जो केमिकल है, अनवांटेड जो मटेरियल है वो उसके अंदर एंटर हो गया है। इसने जो सॉइल की बायोलॉजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ हैं उसको चेंज कर दिया है, लिहाजा वहाँ पे जो प्लांट ग्रोथ है वो इफ़ेक्ट होगी। वहाँ पे वो जो प्लांट पहले थे हो सकता है वो ना उग सकें, हो सकता है उनकी ग्रोथ जो है स्टंटेड हो जाए, हो सकता है कोई दूसरा किस्म का प्लांट जो है वो वहाँ पर जो है वो ग्रो कर सके। और सम टाइम ये भी होता है कि वो जो प्लांट आप ग्रो कर रहे हैं उसने उन रूट्स ने उन जो है वो गंदी चीज़ों को जो डिग्रेड हो रही हैं अंदर आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि सॉइल में बहुत सारे माइक्रोब्स हैं जो डिग्रेड करते हैं इन मटेरियल्स को, तो अगर उन्होंने डिग्रेड कर लिया समहाउ तो वो जो है प्लांट के थ्रू जो है वो फूड चेन में एंटर हो रही हैं और बिला आखिर जो है वो किसी ना किसी तरह से डायरेक्टली इनडायरेक्टली जो है वो ह्यूमन बींग्स तक जो है वो पहुँचे, यानी इंसान उसको जो है वो किसी तरह से कंज्यूम करें, तो वो हैवी मेटल्स भी हो सकती हैं, वो कोई और मटेरियल भी हो सकता है और वो इंसान की हेल्थ पे डेफिनेटली जो है वो इफ़ेक्ट करता है। अब यहाँ पर जो है सॉइल पोल्यूशन और जो है वो सॉइल की केमिस्ट्री चेंज होने के साथ साथ कभी आप गौर करें जब हम कंस्ट्रक्शन करते हैं तो जो कंस्ट्रक्शन साइट होती है उसमें अमूमन ढेर सारी जो जगह होती है वहाँ पे जो कंस्ट्रक्टिंग मटेरियल होता है जब वो कंस्ट्रक्ट हो जाए तो वहाँ पे आपको दो दो फुट बाजू का जगह जो है उसमें आपको कोई पेंट के डब्बे नज़र आएंगे, कोई जो लकड़ी होगी वो नज़र आएगी, कील नज़र आएंगे, कोई तारें नज़र आएंगी। आप उसके ऊपर मट्टी जो है वो डाल लेते हैं, एक या जो है वो थोड़ी सारी लेयर कर लेते हैं और छोटे पौधे लगाते हैं, लेकिन नीचे जो है वो सारी का सारा वो मटेरियल है जो कि ट्रैश है, जो कि वहाँ से निकाल देना चाहिए था, क्योंकि नीचे वाली जो ज़मीन है वो आहिस्ता आहिस्ता ख़राब होगी। और कभी हम उस ज़मीन को ज़रा नीचे से खोद लें तो आपको कभी उसमें से कपड़ा निकल रहा होता है, कभी उसमें से कोई पाइप निकल रही होती है, कहीं से कोई तार निकल रही होती है, कहीं से लंबा सा कोई लिफाफा निकल रहा होता है, कहीं से जो है कोई पेंट का डब्बा निकल रहा होता है। तो ये सारी वो चीज़ें हैं जो नीचे कहीं दब गई थी, जिसने जो है वो उस ज़मीन को जो है वो बिलाखिर ख़राब कर देना है। ये देखिए लैंड पोल्यूशन की जो है वो वेरियस टाइप्स हैं, आप इसमें कितनी चीज़ें देख सकते हैं। ये गार्बेज डंपिंग है, जहाँ से गार्बेज आपने उठाया है, हमारे घरों के सामने से गार्बेज उठा लिया जाता है, लेकिन वो कहाँ किस साइट पे जाके डंप किया जाता है वो इम्पॉर्टेंट है। वो कहीं जो है वो जगह पानी के करीब तो नहीं है, वो प्रॉपर डंपिंग साइट है, क्या वहाँ पे कोई रिसाइकलिंग प्लांट लगा हुआ है, वहाँ पे क्या चीज़ है, क्या वहाँ पे जो वो जो जितना गार्बेज है उसमें से सारी चीज़ों को अलहदा कर लिया गया है या नहीं है, उसमें से कोई चीज़ जो है वो किसी एनर्जी जनरेशन के लिए इस्तेमाल करिए, किसी क्या वो हो क्या रहा है उसके साथ, हमें ये चीज़ मालूम नहीं। तो वो एक पूरी गार्बेज साइट जो है वहाँ पे वो डंप गार्बेज को कर दिया जाता है। ये प्लास्टिक वेस्ट है जिसको अलहदा कर लिया गया है। ये ग्लास बॉटल्स हैं जो टूट जाती हैं, ये भी वेस्ट मटेरियल है। फिर ये जो है वो डिमोलिशिंग, ज़रा देखें ढेर सारी कारें, ये तो ऐसे लगता है जैसे हमने किसी जो है वो छोटी छोटी कार्स जो हैं, डिंकीज जो हैं, उनको जो है वो इकट्ठा कर लिया, लेकिन नहीं, एक्चुअली जो बहुत कारें एक्सीडेंट में टूट गई हैं, फूट गई हैं, तो वो कार क्या है, वो लोहे का बना हुआ जो है वो उसमें लोहा इस्तेमाल हुआ है, वो लोहे की जो है वो चीज़ है, तो वो लोहा जंग आलूद हो गया है, अब वो ना इस्तेमाल हो सक रहा है ना रिसाइकल हो सक रहा है, उसके साथ टायर्स भी हैं, उसके अंदर की चीज़ें भी हैं, तो वो इस तरह से कार को जो है वो डंप कर दिया जाता है। तो जो है डेवलप कंट्रीज़ के पास बिल्कुल डेफिनेटली टेक्नोलॉजी है कि इन कारों को जो है स्क्वीज़ करके दोबारा समहाउ यूटिलाइज़ करते हैं। फिर ये टायर्स हैं, वेस्ट टायर, और एहतजाज के दौरान सबसे ज़्यादा जो है वो टायर जला कर एहतजाज किया जाता है, क्योंकि इसको देर तक आग लगी रहती है, इससे कितनी कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो हवा में जाती है, कितनी पोल्यूशन जो है वो होती है। और ये टायर आहिस्ता आहिस्ता चलता है, इस टायर के अंदर जो है वो छोटी छोटी जो है वो तारें होती हैं, वो जलती हैं। तो ये जो है वो वेस्ट टायर, पुराने टायर, टूटे फूटे टायर जो हैं वो जो है वो एक गार्बेज का सिस्टम है। फिर ये इंडस्ट्रियल वेस्ट है, ये यहाँ इस जो है वो पाइप से जा रहा है, कुछ इंडस्ट्रियल वेस्ट जो है जो सॉलिड फॉर्म है इसमें जमा कर लिया है। ये केमिकल वेस्ट है, बहुत सारे केमिकल्स हैं इसमें। मेडिकल वेस्ट जो है वो बहुत है, उसमें मेडिसिन्स हो सकती हैं एक्सपायर किस्म की, और कोई चीज़ें हो सकती हैं। फिर यहाँ पे ये ऑयल वेस्ट है, यानी कि कहीं पे जो है वो ऑयल टैंकर या ऑयल का जो कोई जो है वो बड़ा जो कोई कंटेनर है वो लीक कर गया है, उसको जंग लग गया है, वहाँ से लीकेज होगी तो वो ऑयल पानी के अंदर भी आ जाएगा, उस ज़मीन के ऊपर भी फैल जाएगा। तो जहाँ जहाँ ज़मीन पे फैलेगा डेफिनेटली वो स्लिपरी भी होगी, उसमें ऑक्सीजनेशन भी नहीं हो सकेगी और वहाँ पे माइक्रोबियल फाना जो है वो इफ़ेक्ट होगा। ये हॉस्पिटल वेस्ट जो है वहाँ वो शामिल है, ये बायोमेडिकल वेस्ट है। फिर ये टॉक्सिक वेस्ट है, इसमें जो है माइट भी जो है वो जो पेस्टिसाइड्स हैं वो ऐसे पेस्टिसाइड जो हाथों को लगें, इरिटेट करें, स्किन को कोई डैमेज कॉज कर दें, ये वो वेस्ट है। ये रस्टेड मेटल्स जो है वो स्क्रैप है, जो जंग आलूद लोहा है वो सारे का सारा यहाँ पे जमा कर, तो वो इंसान की ज़िंदगी के अंदर कितनी चीज़ें हैं जो कि वो इस्तेमाल कर रहा है और इस्तेमाल करके वो उसकी मुद्दत पूरी होने के बाद उनको वेस्ट कर देता है, लेकिन वो वेस्ट प्रॉपरली हुआ है या नहीं हुआ है, इस वेस्ट को डीकम्पोज होने के लिए जो है वो सदियों लगते हैं और इंसान की ज़िंदगी सत्तर या साठ साल की है। तो हम सिर्फ वेस्ट पैदा करते हैं, उसको जो है वो डीकम्पोज करने की या उसकी तरफ ले जाने की सलाहियत नहीं रखते हैं। ये न्यूक्लियर वेस्ट जो कि इस पिछले एक जो है वो सेंचुरी के दौरान एक बड़ा इम्पोर्टेंट जो है वो डेवलपमेंट है कि हर कोई जो है वो स्टेट अपने आप को न्यूक्लियर स्टेट जो है डिक्लेयर करना चाहती है ताकि जो है वो अपने आप को पावरफुल बना सके। तो न्यूक्लियर वेस्ट, ताबकारी असरात जो हैं, ये ये मटेरियल इतना जो है वो इसका वेस्ट होना, इसको प्रॉपर वेस्ट करना इतना इम्पॉर्टेंट है, इसकी थोड़ी सारी शुआएँ जो हैं वो कहीं आ जाएं तो वो ह्यूमन ऑर्गन्स को डैमेज करेंगी, वो इस एनवायरनमेंट को पोल्यूट कर देंगी। इसकी एग्जांपल जो है वो हिरोशिमा और नागासाकी पे होने वाले वो एटॉमिक बम्स हैं, जिनकी जो है वो रेज़ आज तक उनकी तीसरी नस्लों तक जो है वो अपने इफ़ेक्ट रखती हैं। जो शुरू की जो नस्लें थी उनके तो ऑर्गन्स डैमेज हो गए, स्किन जल गई, वो लोग पिघल गए, इंसानी जिस्म पिघल गए। उसके बाद दूसरी नस्ल जो थी वो बहुत सारी जो है वो जो फिज़िकल मिस जो है वो ऑर्गन्स जो थे उनके मीन्स डिफॉर्मेशन ऑर्गन्स के साथ पैदा हुई। उससे अगली नस्ल के अंदर उसके जो थे वो बहुत सारे असरात थे। तो जो है अब चौथी नस्ल जो है वो उनकी उसमें भी अभी तक असरात जो हैं वो पाए जाते हैं। इसी तरह जो रशियन एक उनका न्यूक्लियर प्लांट था चेरनोबिल, वो जब वहाँ से लीकेज हुई तो उस इलाके को खाली करवा लिया गया कि ताबकारी के असरात जो हैं वो नस्लों तक बाकी रहते हैं। तो इसका प्रॉपर वेस्ट जो है इन सब वेस्ट के ऊपर जो है वो अब भारी हो गया हुआ है।